हम कर रहे हैं history का chapter number six entertainment and history. पिछले वीडियो में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था, जैसे कि हमने दश अवतार थिएटर कवर किया था, फिर पपेट्रीज कठपुतली के टॉपिक को हमने कवर किया, हमने समझा कि हमें entertainment क्यों चाहिए और हमने ये भी समझा था कि entertainment होता क्या है। एक बार अगर आप कंटिन्यूटी में वीडियो देख रहे हो तो रिवाइज़ ज़रूर कर लो अपने मन में, और अगर कंटिन्यूटी में नहीं देख रहे हो तो भी टेक्स्ट बुक को एक बार एक पेज पीछे जाओ और एक बार एक ग्लैंस ले लो, एक बार उसको देख लो कि भाई क्या क्या हमने पढ़ा था। आज हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना, जो कि ये भजन। इसके बाद हम कवर कर लेंगे कीर्तन। देखते हैं हम कितना कवर करते हैं। तो आराम से बैठ जाओ और अब पढ़ते हैं। टेक्स्ट बुक अपने पास रखो और देखते चलो। तो अपने पास नेक्स्ट टॉपिक है वो है भजन, और भजन के बगल में ही लिखा हुआ है बिल्कुल सिंगिंग डिवोशनल सॉन्ग्स। मतलब क्या है कि भजन में हम क्या करते हैं कि भक्ति वाले गाना को गाते हैं। To sing songs in praise of God and chanting God's name. तो इसमें क्या है कि हम भगवान का, भगवान की महिमा गाते हैं, उनकी शक्ति जो है उसकी महिमा करते हैं कि आप इतने पावरफुल हैं, और उनके नाम की चैंटिंग करते हैं, बार बार उनका नाम दोहराते हैं, बार बार उनका नाम बोलते हैं। साथ साथ accompanied by instrument like taal, mridangam, pakhwaj is known as bhajan. तो हम भगवान की महिमा गाते हैं, उनका नाम जप करते हैं और साथ साथ में हम एक इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं, जैसे कि ताल हो गया, मृदंगम हो गया, पखवाज हो गया। इस ये मृदंगम, पखवाज, ये सब एक टाइप ऑफ ढोल जैसे होते हैं, ड्रम जैसे। आप एक बार इसकी पिक्चर ज़रूर देखना, ठीक है। तो जो ताल हो गया, मृदंगम हो गया, पखवाज हो गया, ये सब अलग अलग इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसे हम प्ले करते हैं, भगवान की महिमा गाते हैं, उनके नाम को चैंट करते हैं, बार बार उनका नाम लेते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, भजन, ठीक है। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे भजन क्या है। अब दो टाइप के भजन हमें देखने को मिलते हैं, एक होता है चक्री भजन और एक होता है सोंगी भजन। चक्री भजन और सोंगी भजन। चक्री देखो नाम से ही क्लियर है, चक्री का मतलब क्या होता है, सर्कुलर, ठीक है। देखो अब लिखा हुआ है devotees keep moving in circular fashion and sing without break. तो डिवोटीज़ मतलब क्या होते हैं, जो भक्त हैं। तो जो डिवोटीज़ हैं वो क्या करते हैं, वो सर्कुलर फैशन में ऐसे गोल गोल घूमते रहते हैं और बिना ब्रेक के क्या करते हैं, भजन को गाते रहते हैं। तो अगर आपको देखना हो तो आप बिल्कुल यूट्यूब पे सर्च करें चक्री भजन और कोई भी एक शॉर्ट्स देखें, उसमें आपको दिखेगा जो डिवोटी है, जो भक्त है, वो क्या करता है, वो सर्कुलर वे में ऐसे घूमता रहता है और बिना ब्रेक के क्या करता है, गाना जो है वो गाता रहता है।
ठीक है, सिंग करता है बिना ब्रेक के, तो वो कौन सा हो गया? चक्री भजन। दूसरा कौन सा भजन है? वो है सोंगी bhajan. The singer actors act like a devotee and deliver dialogues in a form of devotional songs. तो देखो सोंगी में क्या होता है, यहाँ पे जो है जो सिंगर है वो एज अ भक्त एक्ट करता है और वो डायलॉग्स भी बोलता है। ठीक है, तो अगर तुम चक्री में देखो तो क्या होता है, चक्री में एक व्यक्ति है वो ऐसे गोल गोल घूम रहे हैं सारे लोग और भजन गा रहे हैं। सोंगी में क्या होता है, सिर्फ गाना नहीं है, इसमें तुम्हें और क्या देखने को मिलने वाले हैं, डायलॉग भी देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे लिखा है कि क्या करता है, डिलीवर्स डायलॉग। तो ये बात तुम्हें याद रखना है कि भजन क्या होता है, हम भगवान के प्रेज में और उनका नाम चैंट करते हैं, साथ साथ में हम क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं, उसे हम क्या कह सकते हैं, भजन। दो टाइप के होते हैं, चक्री भजन और सोंगी भजन। चक्री भजन में क्या होता है, सर्कुलर फैशन में घूमते हैं और बिना ब्रेक के गाना गाते हैं। सोंगी में क्या होता है कि जो भक्त होता है वो डायलॉग्स भी डिलीवर करता है। ठीक है, so deliver dialogues in a form of devotional songs. तो है वो सॉन्ग ही टाइप का चीज़, लेकिन उसमें हमें क्या देखने को मिलती है, डायलॉग डिलीवरी देखने को मिलती है। Tukdoji Maharaj introduced a new form of bhajan known as Khanjeri bhajan. तो तुम्हारे टेक्स्ट बुक में खंजेरी भजन क्या होता है उसके बारे में डिटेल तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन हाँ यहाँ से तुम्हें कि तुकड़ोजी महाराज ने कौन से फॉर्म ऑफ भजन को इंट्रोड्यूस किया था फिलअप आ सकता है, तो याद रखना है वो कौन सा भजन है, खंजेरी भजन। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। डू दिस में लिखा हुआ है कि listen to the bhajans compose by Sant Tulsidas, Surdas, Mirabai, Kabir and try to learn them with the help of your music teacher और सम ट्रेडिशनल सिंगर्स। तो बिल्कुल यहाँ पे क्या कहा गया है कि आप वो जो हमारे देश में महान महान संत हुए हैं, संत तुलसीदास, संत गुरु सूरदास, मीराबाई, कबीर, जितने महान महान सब संत हुए हैं, इन सब के जो भी इन्होंने भजन गाए हुए हैं, जो इनके भजन आज अवेलेबल हैं, वो सुनो और उसे क्या करो, लर्न करने की कोशिश करो। तो ये आपको सही में भी करना चाहिए। आगे देखते हैं अब यहाँ पे कुछ जो चीज़ हमें याद रखनी है तुम्हारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी। In North India bhajan compose by Sant Tulsidas, the great poet Surdas, Sant Mirabai, Sant Kabir are very popular. देखो क्वेश्चन आ सकता है कि नॉर्थ इंडिया में से कौन से कौन से संत हैं जो बहुत फेमस है, बहुत पॉपुलर है, तो उसमें से नाम कौन सा कौन सा याद रखना है। तो देख लो यहाँ पे संत तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, कबीर, ये सारे जो संत हैं, इन जो ये सब कहाँ से हैं, नॉर्थ इंडिया से। और जिनको मैं बहुत प्रिफर करता हूँ जिनको मैं चाहता हूँ कि बहुत पढ़ूँ, वो है संत कबीर। ठीक है, सारे ही संत बहुत अच्छे होते हैं, सारे संत, संत तुलसी, तुलसीदास हो, सूरदास हो, मीराबाई हो, कबीर हो, सारे ही बहुत अच्छे होते हैं। तुम्हारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से तुम्हें क्या याद रखना है कि नॉर्थ इंडिया में कौन से कौन से बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर संत हैं, तो कौन से कौन से याद रखना है हमें? तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई और संत कबीर। और अगर आप कर्नाटक रीजन से देखो, वहाँ से आपको देखने को मिल जाएंगे पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास, बुधेंद्र गुरु स्वामी और त्यागराज। ठीक है, तो कंपोजिशंस इनके जो सारे तुम्हें भजन देखने को मिलेंगे कहाँ पे? कर्नाटक में। पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास, त्यागराज। तो ऐसे देखो यहाँ पे चार नाम तो एटलीस्ट आपको याद करना ही है। जैसे बुधेंद्र गुरु स्वामी अगर आपको हार्ड लग रहा है, डिफ़िकल्ट लग रहा है, तो आप क्या करो कि पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास और त्यागराज, कम से कम इतना नाम तो तुम्हें याद होना चाहिए। तो ये महान महान जो संत हैं, इनके बारे में पढ़ना और इनको सुनना बहुत ज़्यादा क्या होता है, ज़रूरी होता है। एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से वो ये कंसेप्ट मैप में सिंपल सा क्वेश्चन पूछ देगा कि भाई कर्नाटका से कौन से कौन से संत हैं जो जिनकी कंपोजिशन बड़ी इंपॉर्टेंट रही है। तो याद रखना है पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास और त्यागराज। ठीक है, मैं अभी जब पाँच मिनट और कुछ पढ़ाऊँगा ना, तो फिर मैं तुम्हें रैंडम ऐसे क्वेश्चन करूँगा कि बताओ कर्नाटका से कौन था, कर्नाटक से कौन थे, बताओ नॉर्थ इंडिया से कौन थे। तो बेटर है अभी देख लो वापस से कि नॉर्थ से कौन है, संत तुलसीदास, फिर सूरदास, फिर मीराबाई और संत कबीर। ठीक है, तो ये चार कहाँ पे हैं? नॉर्थ इंडिया से। कर्नाटक से अगर पूछ लिया तो पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास और त्यागराज। अब अपने अपने मेंट दिमाग में कोई ना कोई ट्रिक भी बना सकते हो, है ना। पुरंदर से अगर तुम्हें कुछ याद आ रहा हो, जैसे मुझे तो याद आ रहा है, तुम सोचो क्या हो सकता है। विजय दास, कनक दास, त्यागराज। ठीक है, जैसे कि तुम त्याग करोगे तो ही तुम ज़िंदगी में विजय पा सकते हो, तो ऐसे करके कुछ याद कर सकते हो। ठीक है, ताकि तुम्हें याद रहे। तो मैं ये पूछूंगा अभी तुम्हें वापस से, तो ध्यान रखना, अभी जस्ट रिवीजन में पूछने वाला हूँ। आगे देखते हैं, गुजरात में जो एक संत बहुत महान रहे, बहुत चर्चा में रहते हैं हमेशा ही, वो है संत नरसिंह मेहता, जिन्होंने क्या किया, भक्ति मूवमेंट का मोमेंटम दिया। मतलब भक्ति मूवमेंट चलते रहे, उसके पीछे गुजरात में सबसे बड़ा हाथ किसका है, वो है संत नरसिंह मेहता का। ठीक है, तो संत नरसिंह मेहता कहाँ से हैं, वो गुजरात से हैं। Maharashtra में किन्होंने काम किया, भजन कीर्तन को बहुत आगे बढ़ाने का काम किसने किया, तो वो है Sant Namdev. Sant Namdev supported tradition of bhajan kirtan through the tradition of Warkari sect या तो वर्करी सेक्ट जो है या जो वर्करी सेक्ट है उसके द्वारा क्या किया, नाम, नामदेव ने भजन कीर्तन को और आगे बढ़ावा उन्होंने दिया। वर्करी सेक्ट क्या होता है, यहाँ पे वरकरी लिखा हुआ या वर्करी सेक्ट कुछ भी कह लो, वर्करी सेक्ट का वो। अब इसमें क्या होता है, इस सेक्ट में ये सेक्ट पूजा करती है विठोबा, जो भगवान विट्ठल है। भगवान विट्ठल है किसके स्वर, किसके रूप है, वो कृष्ण के ही रूप है। तो आप अगर सर्च करते हो, ज़रूर करना ये कि कैसे विठोबा और भगवान कृष्ण दोनों एक कैसे हैं और वो क्या कहानी थी, तो आप सर्च करना, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी देखने को मिलेगी। तो याद रखना, ये वर्करी सेक्ट जो भगवान विट्ठल की पूजा करते हैं, उस सेक्ट के ज़रिए भजन और कीर्तन को सपोर्ट करते रहे हमेशा। कौन थे वो? संत नामदेव। आगे देखते हैं, the Warkari sect developed a glorious tradition of bhajan kirtan. तो भाई भजन कीर्तन को बहुत ही अच्छे पॉइंट तक लेके जाना, जनमानस तक लेके जाना, बहुत सही लेवल तक लेके पहुंचना, वो सारा किसने किया हुआ था? वर्करी सेक्ट ने। जैसे मैंने तुम्हें कहा था कि वर्करी सेक्ट जो है वो सेक्ट विठोबा भगवान विट्ठल जो एक भगवान कृष्ण के ही रूप है, उनकी पूजा करती है। तो और तुम्हें उसके जाके कहानी भी देखनी है, दो तीन कहानी बहुत फेमस है। स्टार्टिंग किसी किसी के अलग अलग है, लेकिन एंड एंड तक सबकी स्टोरीज लगभग क्या होती है, सेम ही होती है। तो आप जाके सर्च ज़रूर करना। तो हमने अभी तक कवर कर लिया, देखो क्या क्या तीन चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या आ सकता है, नॉर्थ इंडिया से कौन से संत से, कर्नाटका से कौन से हैं, गुजरात में कौन से और महाराष्ट्र में किसने भजन कीर्तन को आगे बढ़ाया। तो महाराष्ट्र में है संत नामदेव, गुजरात में है संत नरसिंह मेहता, कर्नाटक में है पुरंदर दास, कनक दास, विजय दास और त्यागराज। तो चार आसानी से तुम्हें याद रख पाओ वो बता रहा हूँ। और नॉर्थ इंडिया में से संत तुलसीदास, सूरदास, संत मीराबाई और संत कबीर। काफ़ी बार मैंने नाम दे दिया है, बोल दिया है, ताकि तुम इसे अब आगे याद रख पाओ। अब देखो आगे हमें यहाँ पे पढ़ना है कीर्तन। और यहाँ पे अगर तुम येलो बॉक्स में देखोगे तो बोल रहे हैं कि कीर्तन जो होता है उसको तुम दो तरीके से कीर्तन को देख सकते हो। There are two main traditions of kirtan. तो इसके पहले कि हम कीर्तन के दो अलग अलग ट्रेडिशंस को पढ़े, हम पहले कवर कर लेते हैं कीर्तन क्या होता है, फिर इस बॉक्स को कवर कर लेंगे। देखते हैं kirtan. Traditionally Narad Muni suppose to be the founder of kirtan tradition. तो भाई ये कीर्तन की शुरुआत किसको दी जाती है कि भाई किसने किया होगा, तो वो है नारद मुनि। और महाराष्ट्र में पहले कीर्तनकार कौन थे, तो वो थे संत नामदेव। तो Sant Namdev is known as the first kirtankar of Maharashtra.
Other saints helps to help the tradition to flourish. तो सबसे पहले जो कीर्तनकार है वो उनका नाम Maharashtra में जो है वो है नामदेव है, और बाकी बहुत सारे संत रहे जिन्होंने फिर कीर्तन को आगे बढ़ाया है। तो याद रखना, कीर्तन सबसे पहली बार अगर किसी को फाउंडर का मिलता है कि भाई पहले फाउंडर कौन है तो वो है नारद मुनि, और Maharashtra में पहले कीर्तनकार कौन है तो वो है संत नामदेव। अब कीर्तनकार के दो नाम भी दिए हुए हैं, द कीर्तन एक ही नाम है वैसे तो। Kirtankar is also known as Haridas और कथेकरी बुआ। तो, तो कीर्तनकार का एक और नाम क्या होता है, ईजीली अगर तुम्हें याद रखना हो तो वो है हरिदास। ठीक है, अब जो कीर्तनकार होता है, जो व्यक्ति कीर्तन करता है, he has to dress in a traditional way, तो भाई उसे एक ट्रेडिशनल वे में अपने कपड़ों को पहनना पड़ता है। He needs to train himself in oratory, singing, musical, musical instruments, dance and humour. देखो, जो कीर्तनकार होता है ना, उसे अपने आप को बहुत अच्छे से ट्रेन करना पड़ता है अलग-अलग चीज़ों में। जैसे कि उसे बहुत अच्छा होना पड़ता है ओरेटरी में। ओरेटरी का मतलब होता है एक वो व्यक्ति जो पब्लिक में आके ना, जिसके पास बोलने का गुण है, जो बहुत अच्छे तरीके से बोल सकता है। तुमने देखा होगा कई लोग बहुत अच्छा बोलते हैं कि अगर वो भाषण दे रहे हैं तुम सुनते रह जाओगे, तो उसको हम क्या कह सकते हैं कि इनका ओरेटरी बहुत अच्छा है। फिर एक कीर्तनकार को बोलना तो अच्छा सीखना ही है, अपने आप को ट्रेन करना ही है, साथ साथ में उसे सिंगिंग अच्छी आनी चाहिए, अलग अलग उसे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट आने चाहिए, उसे डांस आना चाहिए, उसके पास ह्यूमर होना चाहिए। ह्यूमर क्या होता है ना कि जैसे एक कह सकते हो कि वो माहौल को ना लाइवली रखता है, कि तुम स्पॉन्टेनियसली थोड़ा बहुत हंसी मजाक कर पा रहे हो, तो वो सारी चीज़ें किस में आ सकती है, एक अच्छे ह्यूमर में। और देखते हैं क्या है। He needs to be very he needs to be very well informed, तो भाई वो बहुत जानकार व्यक्ति भी होना चाहिए। Kirtan is performed in a temple और इन अ प्रिस्टेंस ऑफ टेम्पल, तो भाई मंदिर या उसी के पास वाले इलाकों में क्या होता है कि कीर्तन जो है उसको हम प्रैक्टिस करते हैं या कीर्तन जो होता है वो होता है। तो एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं, फिर कुछ क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं इसी में। तो रिवाइज़ कर लेते हैं एक बार। सबसे पहले तो कीर्तन कहाँ पे होता है, तो टेम्पल में या फिर प्रेसेंस ऑफ टेम्पल। प्रेसेंस का मतलब क्या होता है, जो मंदिर के आसपास के इलाके होते हैं, है ना, उसे हम क्या क्या कह सकते हैं, प्रेसेंस ऑफ टेम्पल। फिर हमने पढ़ा कि भाई सबसे पहले फाउंडर किसे हम कह सकते हैं, तो वो है नारद मुनि। Maharashtra में पहले कीर्तनकार कौन है, तो वो है नामदेव। ठीक है, कीर्तनकार का एक और नाम क्या होता है, वो है हरिदास, जो कि तुम इजीली याद कर सकते हो। बहुत ही उन्हें अच्छे ट्रेडिशनल वे में ड्रेस करना पड़ता है, उन्हें अपने आप को oratory, singing, musical instrument, dance and humour, ये सब में ट्रेन करना पड़ता है। साथ साथ में उन्हें बहुत ही वेल इन्फॉर्म्ड पर्सन होना पड़ता है और कीर्तन जो है वो मंदिर में या फिर प्रेसेंस ऑफ टेंपल मतलब मंदिर के ही पास वाले जगहों पर हम क्या है कीर्तन का परफॉर्म कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं, you would like to know एक बार कवर कर लेते हैं। देखो कीर्तन में दो ट्रेडिशन होता है, एक होता है नरादिया या फिर हरिदासी और एक होता है वाराक्री। कीर्तन जो है वो तुम्हें दो ट्रेडिशन में मिल सकता है, कौन सा कौन सा है, एक नराद्या और एक क्या है वाराक्री। अब देखो नराद्या या फिर हरिदासी में क्या होता है, यहाँ पे ना सोलो परफॉर्मेंस होता है। जो हरिदासी है यहाँ पे कैसा परफॉर्मेंस होगा, सोलो, मतलब एक व्यक्ति गया और वो परफॉर्म कर रहा है। अच्छा, अब ये अब दोनों का डिफरेंस ना मैं तुम्हें पहले ऐसे ही समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि फिर तुम्हें रटना ना पड़े ज़्यादा। तो दो टाइप है, एक हरिदासी है और एक वराक्री है। तो अब इसमें देखो क्या होता है, हरिदासी में जो होता है ना वो सोलो व्यक्ति परफॉर्म करता है कि एक व्यक्ति गया है और वो अपना कीर्तन कर रहा है। लेकिन जो सेकंड वाला है उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि एक पूरा ग्रुप होता है, है ना, वो लोग मिलके परफॉर्म करते हैं, कलेक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। ये मैं तुम्हें दोनों चीज़ का डिफरेंस दिखाता हूँ। देखो हरिदासी कीर्तन, एक सेकेंड, यहाँ पे देखो कहाँ गया, Haridasi kirtan is a solo performance. तो हरिदासी में क्या होता है, ये एक सोलो परफॉर्मेंस है, ठीक है। हरिदासी में क्या होता है, ये एक सोलो परफॉर्मेंस है। वही अगर तुम वर्करी में देखो, देखो यहाँ पे वर्करी है, वहाँ पे वराकरी है, तो जैसे जैसे लिखा है वैसे हम पढ़ रहे हैं। अगर तुम वर्करी में देखो तो वहाँ पे कैसा होता है, वहाँ पे तुम्हें एक पूरा कलेक्टिव पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। तो पहला डिफरेंस समझ में आया, वर्करी में क्या हो रहा है, एक कलेक्टिव पार्टिसिपेशन है। या यहाँ पे वर्करी लिखा है, वहाँ वाराकरी लिखा हुआ है, जो भी जैसे जैसा लिखा हुआ है वैसे हम पढ़ रहे हैं। तो वर्करी में क्या है, कलेक्टिव पार्टिसिपेशन है, मतलब एक ग्रुप मिलके कीर्तन कर रही है। लेकिन हरिदासी में क्या होता है, वहाँ पे एक सोलो व्यक्ति आता है और वो अपना कीर्तन कर रहा है। थोड़ा बहुत डिफरेंस तुम्हें समझ में आया होगा। और देखते हैं कुछ समझाया है इसमें। अगर तुम हरिदासी कीर्तन देखोगे ना तो उसमें क्या होता है, उसमें दो पार्ट होता है। पहला होता है पूर्वारंग और दूसरा, दूसरा और उसी में दूसरा पार्ट होता है वो है उत्तरंग। देखो पूर्वारंग मतलब पहले और उत्तरांग मतलब उत्तरंग मतलब बाद में। तो पूर्वारंग में क्या होता है, सबसे पहले नमन होता है। जैसे कि मैं तुम्हें पहले बेसिक समझाता हूँ कैसे होता है ना। इसमें हरिदासी में सबसे पहले एक व्यक्ति आता है, वो नमन करता है भगवान को। जैसे कृष्ण भगवान का है तो पहले जय श्री कृष्णा करके वो नमन करना। नमन करने के बाद क्या होता है, गाना गाया जाता है। और गाना गाने के बाद क्या होता है कि जो भी उस दिन थीम है, मतलब जैसे श्री कृष्ण की बात हो रही है तो थीम है, मान लो कि प्यार का कोई थीम है, तो उस पूरे थीम को, उस प्यार के टॉपिक को पूरा थोड़ा बहुत समझाया जाता है।
और उसके बाद में जब उत्तरंग शुरू होता है उसमें क्या करते हैं, पूरी कहानी के द्वारा समझाया जाता है। समझो, देखो हरिदासी में दो चीज़ होती है, पहला कौन सा होता है पूर्वारंग, और फिर क्या होता है उत्तरंग। पूर्वारंग में तीन चीज़ होगी, पहले भगवान को नमन किया जाएगा, फिर गाना गाया जाएगा, और फिर जो भी उस दिन का थीम है, जो भी मुद्दा समझाना है उसको एक्सप्लेन किया जाएगा। उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद आएगा उत्तरंग। उत्तरंग में क्या होगा, उत्तरंग में ये होगा कि पूरा एक जो मुद्दा था उस दिन का उसको थ्रू एक स्टोरी समझाया जाएगा। जो भी चीज़ सिखानी थी, सेल्फलेसनेस सिखाना था, प्यार सिखाना था, उसे कैसे सिखाया जाएगा, थ्रू अ स्टोरी। अभी भी अगर तुम्हें थोड़ा बहुत डाउट है तो ध्यान से यहाँ पे देखो, मैंने इसलिए दो बार ऐसे ही बताया ताकि तुम तीसरी बार को समझ पाओ। देखो, Haridasi Kirtan is solo performance, it has two part, Purvarang and Uttarang. ये तो तुम समझ गए कि इसमें कितने पार्ट होते हैं, दो, पूर्वारंग एंड उत्तरंग। अब देखते हैं इसमें क्या है, नमन, अभंग और फिर निरूपण, ये तीनों किस में आता है, पूर्वारंग में। नमन में क्या आता है, प्रेजिंग गॉड, जैसे कृष्ण भगवान है तो पहले उनको प्रेज करना कि भाई जय श्री कृष्ण करके स्टार्ट करना। फिर अभंग में क्या होगा, निरूपणाचा अभंग में क्या होगा कि singing of composition that leads to the main theme के गाना गाया जाएगा। तो पहले नमन किया जाएगा और फिर गाना गाया जाएगा, और फिर क्या आएगा, निरूपण, जहाँ पे क्या है जो भी उस दिन का थीम है उसे क्या करेंगे, एक्सप्लेन। तो देख रहे हो, पहले नमन करना है, फिर गाना गाना है, फिर थीम को एक्सप्लेन करना है। सिंपल, नमन करना, गाना गाना और फिर थीम को एक्सप्लेन करना। आगे देखते हैं, Narration of a story to illustrate the main theme comprises Uttarang. तो भाई उत्तरंग में क्या होगा, जो स्टोरी है, उत्तरंग में क्या होगा, जो थीम है उसके पूरे स्टोरी को समझाया जाएगा। अब मैं तुम्हें एक बार और समझा देता हूँ ताकि तुम्हें बिल्कुल भी डाउट ना हो। कुछ भी नहीं है, देखो कीर्तन में दो दो ट्रेडिशन है, एक है हरिदासी और दूसरी है वरकरी या वाराकरी। हरिदासी में क्या होता है, यहाँ पे दो चीज़ें, एक है पूर्वारंग, एक है उत्तरंग। पूर्वारंग में पहले क्या होगा, नमन किया जाएगा, फिर गाना गाया जाएगा और उसके बाद में उसके बाद में थीम को समझाया जाएगा। और उसी में उत्तरारंग में क्या होगा, पूरे थीम जो था उसको थ्रू स्टोरी बताया जाएगा। ठीक है, तो अब तुम्हें आप समझ आ गया होगा। तो हरिदासी हो गया और दूसरा कौन सा था, वरकरी या फिर वराकरी। अच्छा, हरिदासी कैसा होता है, सोलो होता है, एक ही व्यक्ति आता है और अपना कीर्तन करता है। लेकिन दूसरा कौन सा था, वरकरी में क्या होता है, कलेक्टिव पार्टिसिपेशन होता है, काफ़ी लोग साथ में आते हैं और करते हैं। वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि Warkari kirtan collects particip-, collective participation is more important. ठीक है, और वरकरी में एक और चीज़ क्या है, the players of cymbals also play an important part. जो ताल होता है ना, इसमें ताल बहुत बजाया जाता है, तो याद रखना, एक तो कलेक्टिव होता है और सिम्बल्स बजाए जाते हैं। सिम्बल्स क्या होता है, एक इंस्ट्रूमेंट होता है। ठीक है, अब during independence movement a new type of kirtan was develop. तो भाई आज़ादी के समय एक नया टाइप ऑफ कीर्तन आया था, उसका नाम था राष्ट्रीय कीर्तन। अब राष्ट्रीय कीर्तन में क्या होता है? It plays more importance in creating awareness by narrating the life stories of great leaders. तो इसमें क्या था ना, जो महान महान लीडर्स थे, जो महान महान साइंटिस्ट थे, जो समाज को बदलने वाले सोशल रिफॉर्मर थे, सोशल रिफॉर्मर मतलब वो लोग समाज को बदल रहे हैं, उन सब की क्या थी, उन सब की कहानियों को, उन सब की लाइफ स्टोरीज़ को बताते थे। तो उससे हम क्या कहते हैं, राष्ट्रीय कीर्तन। तो राष्ट्रीय कीर्तन में क्या है, आज़ादी के समय था जो महान लीडर्स थे, जो साइंटिस्ट थे, जो समाज सुधारक लोग थे, उनकी कहानियों को बताया जाता है। ठीक है, ट्रेडिशन ऑफ राष्ट्रीय कीर्तन वो स्टार्टेड बाय दादोपंत पटवर्धन। तो भाई महाराष्ट्र, वही महाराष्ट्र से हैं वो। तो ये जो हमने राष्ट्रीय कीर्तन देखा, इसको शुरू किसने किया था? दादोपंत पटवर्धन जी ने। वो कहाँ से हैं? वही इन महाराष्ट्र से। आगे देखते हैं। Members of Satyashodhak Samaj founded by Mahatma Jyotirao Phule. तो अगर तुमने history पढ़ी है तो तुम्हें शायद पता होगा कि महात्मा ज्योतिराव फुले जी ने स्टार्ट कराया था सत्यशोधक समाज। ये जो समाज है ना, सत्यशोधक समाज, जो किसे शुरू कराया था? महात्मा ज्योतिराव फुले ने। इन लोगों ने भी यूज़ किया था कीर्तन। क्यों यूज़ किया था? As a medium of creating social awareness. तो समाज में अवेयरनेस फैलाने के लिए किसका यूज़ किया गया था? कीर्तन का। किसके द्वारा? सत्यशोधक समाज के द्वारा, जिसको शुरू किसने किया था? महात्मा ज्योतिराव फुले ने। The style of kirtan by Sant Gadge Maharaj resemble closely to Satyashodhak style of kirtan. तो भाई जो स्टाइल संत गाडगे महाराज का है वो बहुत क्लोज किसके हैं? सत्यशोधक समाज के स्टाइल के। He used to throw light on issues like abolitions of caste, cleanliness, addictions. मतलब क्या है कि भाई समाज साफ होना चाहिए, ये जो कास्ट सिस्टम है ये सब ख़त्म होना चाहिए, ये सब के बारे में किसमें बात किया गया है? कीर्तन में इन सब के बारे में बात जो है वो किया गया है। तो वीडियो अब हो चुकी है करीब तेईस मिनट की। नेक्स्ट है ललित भारूड तमाशा, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। एक बार क्विकली रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने शुरू किया था भजन, जो कि एक डिवोशनल सॉन्ग होता है, भगवान के प्रेज में हम गाते हैं, भगवान का नाम चैंट करते हैं। इसमें इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं जैसे कि ताल, मृदंगम, पखवाज। दो टाइप का होता है, चक्री और सौंगी। चक्री हमने देखा कि डिवोटी सर्कुलर फैशन में घूमते हैं और बिना रुके गाना गाते हैं, और सौंगी में क्या होता है, डायलॉग डिलीवरी की जाती है। तुकड़ोजी महाराज ने इंट्रोड्यूस करवाया था खंजेरी भजन, ये हमने देखा था। फिर हमने देखा नॉर्थ इंडिया में संत तुलसीदास, सूरदास, संत मीराबाई, संत कबीर, ये सारे बहुत फेमस थे। कर्नाटका में पुरंदरदास, कनकदास, विजयदास, त्यागराज, बोधेंद्र गुरुस्वामी, ये सारे बहुत फेमस हैं। गुजरात में संत नरसिंह मेहता और महाराष्ट्र में जिन्होंने भजन कीर्तन को बहुत आगे बढ़ाया था वो थे संत नामदेव।
फिर हम आ गए कीर्तन में। कीर्तन में हमने देखा कि अगर ट्रेडिशनली फाउंडर देखा जाए तो वो थे नारद मुनि। Maharashtra में पहले कीर्तनकार थे संत नामदेव। कीर्तनकार को हरिदा, हरिदास भी कहते हैं। इन्होंने इन्हें बहुत ट्रेडिशनल वे में ड्रेस करना होता है। इन्हें अपने आप को oratory, singing, music, musical instrument, dance और ह्यूमर ये सब में बहुत ट्रेन करना होता है। साथ साथ में हमने देखा कि ये बहुत ही वेल इन्फॉर्म्ड होने चाहिए, इनको जानकारी अच्छी खासी होनी चाहिए और मंदिर या फिर उसके पास वाले इलाकों में क्या है, कीर्तन को जो कि है प्रैक्टिस किया जाता है, कीर्तन किया जाता है। फिर हमने देखा कि दो हम ट्रेडिशंस है कीर्तन के, एक है नरादिया या फिर हरिदासी और दूसरा है वारकरी। तो एक सोलो होता है और एक होता है जिसमें हम ग्रुप में करते हैं। तो सोलो वाले में दो होता है, एक को हम कहते हैं पूर्वारंग और दूसरा होता है उत्तरंग। उत्तरंग में क्या होता है, स्टोरी के माध्यम से समझाते हैं, और पूर्वारंग में क्या होता है, पहले नमन होता है, फिर सिंग करते हैं और उसके बाद में थीम को समझाते हैं। और जो हमने वारकरी देखा, वारकरी में क्या था, उसमें ये था कि एक कलेक्टिव पार्टिसिपेशन है और उसमें एक इंस्ट्रूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा था वो? सिंबल, ताल, वो बहुत ज़रूरी होता है। फिर हमने एक और टाइप ऑफ कीर्तन देखा और वो था राष्ट्रीय कीर्तन। राष्ट्रीय कीर्तन को शुरू करने का श्रेय किसको जाता है, तो वो जाता है दादोपंत पटवर्धन जी को, ठीक है। फिर हमने देखा कि सत्यशोधक समाज जो शुरू किया था महात्मा ज्योतिराव फुले ने, उन लोगों ने भी समाज में अवेयरनेस फैलाने के लिए किसका बहुत यूज़ किया था, कीर्तन का। तो ये सारे टॉपिक्स जो हैं वो आज हमने कवर किया है। मेक श्योर करो कि जैसे मैं बार बार रिवाइज़ कराता रहता हूँ, तुम भी क्या करो, इसे बार बार रिवाइज़ करते रहो। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे ललित, भारुड, तमाशा और पोवाड़ा। फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में मराठी थिएटर एक टॉपिक होगा और लास्ट में आ जाएगा इंडियन सिनेमा। तो बैक टू बैक रोज़ अब वीडियो आएंगे ही आएंगे। अगर तुम देख रहे हो वीडियो, अभी तक यहाँ तक सुने हो, तो कमेंट करो और बताओ पढ़ने को कैसा लग रहा है, मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है या नहीं। Thank you.